दोस्तों, आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करना बहुत ही जरूरी हो गया है। अगर आप 30 जून 2023 से पहले अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करते हैं तो आपका पैन कार्ड जो है वो निष्क्रिय हो जाएगा। आप अपने पैन कार्ड का कहीं पे भी यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आधार कार्ड से पैन कार्ड को लिंक करने के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज की फी भी पेमेंट करनी है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे बहुत से लोगों का पैन कार्ड से आधार कार्ड पहले से लिंक है एंड यहाँ पे बहुत से लोगों को पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की कोई जरूरत भी नहीं है, फिर भी वो अपना पैन कार्ड आधार से लिंक किए जा रहे हैं। तो ऐसे में जो है उनका वन थाउजेंड रुपीज जो है वो वेस्ट ही जा रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिससे आप अपने वन थाउजेंड रुपीज को बचा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट है, अगर आप अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपना लिंक आधार स्टेटस चेक कर लेना है, क्योंकि अगर आपका पहले से आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक है तो आपको यहाँ पे जरूरत नहीं है अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की, जरूरत नहीं है one thousand rupees late fee payment करने की। तो कैसे आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, उसके लिए आपको income tax dot G O V dot in की साइट पे आना है। आपको यहाँ पे क्विक लिंक्स में लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। आपको अपना PAN number, Aadhaar number enter करना है और व्यू लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा कि अगर आपका आधार कार्ड पहले से लिंक है तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा your PAN number is already linked with Aadhaar. और अगर आपका आधार कार्ड पैन से लिंक नहीं है तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि your PAN number is not linked with Aadhaar. तो ये स्टेटस चेक करने के बाद अगर आपका पैन कार्ड आधार से लिंक नहीं है तो आपको अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करने के लिए आगे का प्रोसेस करना है। कैसे आप अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं, उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, सेकंड पॉइंट है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यहाँ पे फोर कैटेगरीज बताई हैं जिन्हें कि यहाँ पे पैन कार्ड को आधार से लिंक करने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं following categories are exempted from Aadhaar PAN linking. First है यहाँ पे एनआरआईज। कोई अगर एनआरआई है तो उसे यहाँ पे अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करने की जरूरत नहीं है। Not a citizen of India, अगर कोई भी इंडिया का सिटीजन नहीं है तो यहाँ पे उसे भी पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की जरूरत नहीं है। थर्ड है यहाँ पे age greater than 18 years as on date, यानी कि अगर किसी की उम्र जो है वो 80 साल से ज्यादा हो चुकी है, जो कि बुजुर्ग हो चुके हैं, उन्हें यहाँ पे अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की जरूरत नहीं है, चाहे वो किसी भी स्टेट के हों। दोस्तों, फोर्थ है यहाँ पे state of residence is Assam, Meghalaya और जम्मू एंड कश्मीर। अगर आप इन स्टेट्स में रहते हैं, यानी कि असम, मेघालय या फिर जम्मू एंड कश्मीर में, तो आपको अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, अगर आप असम, मेघालय एंड जम्मू एंड कश्मीर में रहते हैं तो फिर भी आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो वो आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको भी लेट फी वन थाउजेंड रुपीज देनी होगी। लेकिन अगर आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तो उसमें भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका पैन कार्ड यहाँ पे निष्क्रिय नहीं माना जाएगा। दोस्तों, पॉइंट नंबर थ्री है, अगर आपने 2017 के बाद अपने आधार कार्ड को देके अपने पैन कार्ड को बनाया है या फिर आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था अपने पैन कार्ड के लिए एनएसडीएल पोर्टल से या फिर यूटीआई पोर्टल से, तो अगर आपने ऑनलाइन अपने पैन कार्ड को बनाया है आधार कार्ड के थ्रू या फिर आपने ई पैन कार्ड बनाया था उसके बाद आपने फिजिकल पैन कार्ड को ऑर्डर किया, तो इस केस में भी आपको अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आपका पैन कार्ड जो है वो आधार ई केवाईसी के थ्रू बना है। तो ऐसे में आपको अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपल अपना लिंक आधार स्टेटस चेक कर लेना है कि आपका आधार कार्ड आपके पैन कार्ड से लिंक है या फिर नहीं है। अगर आपका आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक नहीं है तो उसके लिए आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं वन थाउजेंड रुपीज की फी पेमेंट करके। कैसे कर सकते हैं उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.